जहांगीराबाद कोतवालिक शेत्र में मार पीच में घायल एक यूवक क्यूप चार के दोरान मोथ हो गई पुलस पर मुकदमा दर्ज करने के बाद भी आरोपियों को गिरफतार ना करने का आरोप लगाते हुए परिजनों ने देर रात आने के सामने शव रख कर जाम लगाने का प्रयास किया यसे तरह से पुलस अधिकारियों ने लोगों को समझा कर श्रवकान तिम संसकार करवाया प्राप्त जानकारी के मताबिक जहांगीराबाद को त्वालिक शेतर के गाउं अंधियार निवासी रवी कुमार ने दर्श कराय मुकदमे में बताया था कि एक सितंबर को उसके पिता विजे सिंग जिसकी उमर 48 साल थी पुत्र होराम सिंग को रास्ते में रोखकर गाउं निवासी प्रभू पुत्र के लाय सुधिर पुत्र दर्शन सिंग, विनीता देवी पतनी प्रभू और लोकेश कुमार पुत्र ब्रह्मा सिंग ने गाली गलोच की थी और वीरोद करने पर उनके पिता को लाठी डंडो से मार पेच कर खायल कर दिया था जिसमें उसे काफी अंद्रूनी और बाहरी चोट आई थी आरोपी धमकी दे कर फरार हो गए थे परिजनों ने उसे मेरट मेडिकल में भरती करवाया और कई दिनों तक मेरट मेडिकल में भरती होने के बाद उसे दिल्ली के सब्दर गंज अस्पताल में रेफर किया गया शनिवार को फचार के दुरान अस्पताल में विजे सिंग की मौत हो गई युवक की मौत की खबर से परिजनों में कोहराम मच गया वहीं संबंध में प्रभाली निरिक्षक में हेंद्र त्रिपार्ठी ने बत ठाने पहुँच गए और पुलिस पर आरोपियों की गिरफ्तारी ना करने का रोप लगाते हुए ठाने के सामने अनूप शहर बुलंद शहर रोड़ पर शवरक कर हंगामा शुरू कर दिया गया और जाम लगाने का प्रियास किया गया मोके पर पहुचे अनूप शहर सीयो गिर्जा शेंकर त्रेपार्टी ने आरोपियों की गिरफतारी का आश्वासन देकर लोगों को शांद किया और इसके बाद पुलिस की मौजोदगे में मृतक के शव का अंतिमसंसकार किया गया। कोट परिजनों ने सड़क परशव रखने का प्रियास किया था लेकिन समझा कर अंतिमसंसकार करवाया गया मुकदमे में गैर इरादतन हत्या की धारा बढ़ाई गई है आरोपियों को जल्द ही गिरफतार किया जाएगा बुलन शहर से ब्यूरो रिपोर्ट